गुरु शुक्र कोई घर्जब पहले थाठ लंबी जवीरों का योग पूर्ण खुद मंगल करता खून शाही या वजीरों का नमस्कार दोस्तों आज का टॉपिक है मंगल भाव नंबर साथ जो की भेत रोचक और मज़िदा टॉपिक है मेरी नजर में मैंने जिन्दगी में साथ नंबर भाव में जब भी मंगल को बैटे देखा है तो उस पर बहुत एक्सपीरियंस हासिल है चलिए बात करते हैं क्या कहती है हमारी लाल किताब मंगल साथ के बारे में और ऐसे इनसानों के बारे में ऐसा इनसान यह तो लंबी जागिरों का मालिक होगा एक उम्दा जिन्दगी जीने वाला इनसान होगा जिसे कुद्रत की दी हुई हर शै हासिल होगा और बेशुमार धन्ध वालत का मालिक होगा ऐसा इनसान अपने भाईयों को अगर पालता रहे तो इसकी तरकी में ज्यादा चार चांद लग जाएं लाल किताब कहती है कि ऐसा इनसान भगवान विश्णों की तरह अपने कुटुम्ब की पालना करने वाला इनसान होता है जिसे न्याय करने में कोई संकोच महसूस नहीं होता है इल्म र्याजी का मालिक होगा यानि की मैथेमेटिक्स का हिसाब किताब रखने की कला ऐसे इनसान के अंदर जनम से ही होगी इसके खून में होगी जब कभी भी मंगल अपने दौरे पर आए यानि की घूम कर मंगल कैसे भी वर्षफलियां वोचर में साथ नंबर भाव में आ जाए तो फिर मंगल या फिर ऐसा मंगल की अपनी उमर चल रही हो तो ऐसे इनसान की कोई भी बड़ी खुआश खुद्रत एक भावतों से जरूर पूरी करती ही करती है इसी के साथ साथ मंगल बद के हालात भी देख लेने चाहिए क्योंकि जैसा कि मैंने बोला कि ऐसा इनसान या तो उम्दा आला और शाहित हाट वाली जंदिकी का मालिक होगा या फिर गरीबी मुस्लिफी का मारा हुआ इनसान होगा परन्तु ऐसे इनसान कभी भी दर्मियानी जिंदिकी का मालिक नहीं होगा इस जगे लाल किताब ऐसा कहती है कि मंगल साथ में सबकुछ उम्दा भन दौलत परिवार ही सब सबका सभी रद्धी होगा बुद्ध मिले मंगल से जब मैं आपको खुल के समझाता हूँ कि अगर ऐसे इनसान की कुणली में बुद्ध का संबंद मंगल से हो गया जैसे कि बुद्ध भाव नंबर एक में साथ में आट में बारह में या फिर इसने अपनी कैसी भी बेफकुफी से मंगल को बुद्ध के साथ मिला दिया ऐसे इनसान में ऐसे इनसान की कश्टी वहाँ डूबती है जहां पानी कम है यानि कि आसान हालातों में भी परिशानी गले पड़ जाएगी इसके हालात ऐसे कब होंगे और उसकी निशानी या खुद की गई हुई गलती इस पे हम रोशनी डालते हैं इसको क्लिपे आप बहुत ध्यान से समझेगा और किसी लाल किताब के अच्छे जानकार से मिलकर इसका निवारन आपको जरूर करना चाहिए गर ऐसे इनसान का तालुक खाली या सुखे हुए कुए से या बोर्वेल से हो जाए या वे खुद बना ले और बुद्ध की चीजों का कारोबार कर ले जैसे कि स्टेशनरी का काम या म्यूजिकल चीजे या कारोबार या किताबों का या पेपर का काम या फिर रिष्टे में अपनी बहन, बेटी, भुवा, मासी, साली या अपने परिवार की कोई बेटी यादी की के साथ वेपार कर ले या कैसा भी कोई कारोबारी या कोई और संबंद बना ले या उनसे पैसा या उनसे मदद लेकर अपने कारोबारों में डाल ले या मंगल की उमर में ही अपनी बेहन बेटी की शादी बगरा कर दे या परिवार की कोई बेहन बेटी या बेवा डाइवोसी हो जाए और इसको अपने पास रहने दे, ऐसे कई हलात, उसके पास खुद रहना चला जाए, तो फिर मंगल अपने जहरीले सर पर आ जाए, यही नहीं, मंगल की दशा या अंतर दशा में या गोचरादी चल रहा हो, या वर्शफल में आ जाए, तब भी ऐसा इनसान अपने घर में आमान खरीद ले, आर्टिफिशल फ्लावर ले आए, कोई बांस की चीजे ले ले, कोई डोर बैल या विंड शाइम ले आए, जिसमें खनक हो, या तल जैसी आवाज आती हो, या फिर इस समय के दौरान घर की कोई सीड़ियां तोड़ कर दुबारा बना ले, यहां तक की को कोई पार्टी या कोई कीरत नादी कर ले, तो फिर मंगल अपने पंगे, गंदे, फल इन में समय डालना है, ऐसा डालेगा कि ऐसे इनसान को फिर भगवान यादा जाएगे, इसके जहर को उतारने के लिए छोटी करनिया, या अपने परवार की बेहन बेटियों को मीठा खि अशिरवाद लेना, ऐसे इनसान को बचा जाएगा, यह आगए आपको मैं उपाए में भी बताओंगा, धियान रखिए, कभी भी ऐसे लोगों की बद्दुआ नहीं लेनी चाहिए, ऐसे सभी रिष्टों की जो मैंने अभी उपर बताए, और तो और एक खास उपाए, जो म मैं माफी चाहता हूँ, क्योंकि कभी-कभी यह ऐसे उपाए, सोशल मीडिया पर समझ कर करने से नुकसान बहुत अधिक देते हैं, परंतु धंसे किये जाए, तो करामती असर देते हैं, मेरा जो अनुबव रहा है, अगर मंगल साथ लड़की की कुंडले में हो, तो उसका अगर प्रभाव मंदा हो, तो उसका जो एटिचूड है, उसे अपने ससुराल में कभी भी भी अड़जस्ची नहीं होने देगा, और अगर लड़के की कुंडली में है, तो भी उसकी पत्नी का जो एटिचूड है, उसे हमेशा हाई ही मिलता है, ये दोनों हालातों में, पहले मंगल गीत गाकर बुना जाता था और उसे फुलकारी आदी में रखा जाता था, उसे फुलकारी भी जो है, वह भी मंगल गीत गाकर ही बुनाई की जाती थी और उसमें ही इसे सहेज के रखा जाता था, अब हमारी जो परंपरा हैं, ये लोग भूलते जा रहे हैं, र भूलिएगा इससे आपको और फाइदा मिलेगा जाते जाते एक और बात मा दुरगा की लाल चुन्री या कोई लाल दूपटा अगर घर लाते हैं मंदिर से आपको खजाने के तो और पर मिलता हैं तो वह भी आपको मंदा असर देता है अगर आपके पास है तो आप उसे 40 दि इस भी नहीं पहुंचेगी और आपका नुकसान भी नहीं होगा भाईयों अब मैं आपको बात करता हूँ कि इस पर क्या आपको उपाय करना चाहिए ऐसा इंसान अगर अपने भाईयों की सेवा करता रहता है तो इसकी किस्मत हमेशा चमकती रही है चोटी कंजकों और आपना बहुत उत्तम उपाय है दिवार अब बनाकर तोड़ने का उपाय जो मैंने आपको बताया है कि अगर दिक्कत आ रही हो तो आपको ये उपाय किसी अच्छे लाल किताब की जानकार से पूछ कर ही करना चाहिए भाई की उलाद को पालना इस इंसान की किस्मत की चाब ऐए शादी वाला लाल जोड़ा आप घर से निकाल दीजिए उसके लिए मैंने आपको भी बताया है अब बात करते हैं कि कैसा कारोबार ऐसे इंसान को करना चाहिए इसे इंसान को ढालो का बिजनस मसालों का बिजनस ये काम फायदा देते हैं इचाहे हिंकी Selling करे होलसेलिं करे ट्रेडिंग करे आयरुवेदिक यहां डाइजेशन सिस्टम से हाजमे से रिलेटेड दवाईयां उनका भी बिजनस कर सकता है फ्रूट बहुत बड़ा बिजनस है यह फ्रूट का वेजीटेबल्स का उसकी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का मसालों के काम दोस्तों यह सारे जो मैं कारोबार के बारे में बताता हूँ इसको भी आगे डिटेल में समझने के लिए आपको थोड़ी सी मेनत खुद भी करनी पड़ेगी और अच्छे लाल किताब के जान करके बास जाकर आपको उससे मार्क दर्शन लेना चाहिए मैं आपको हमेशा मेरी कोशिश रहती है कि लाल किताब के उपायों का अधिक से अधिक ज्यान आपको दे सको लाल किताब के अंदर जो मंगल है उसका जो संबन वो भी खून से ही गिना जा है और दुनिया की हर बिमारी का पता डॉक्टर भी खून से ही लगाते है इसलिए कभी भी आपको medical emergency हो तो आपको डॉक्टर जितना आपको लिए फाइदे मंद है उतने ही फाइदे मंद आपके लिए लाल किताब की remedies और उपाए भी हो सकते हैं और मेरे कई दोस्त गाहे बगाहे अमर्जंसी में मेरे पास अपने मित्ते संबंदी या रिष्टेदारों को भी भेजते रहे हैं जिनको emergency पढ़ी और वो उपाए उनके उपर बढ़े चमतकारिक तरीके से असर किये और कभ ही मैं ये सब कुछ संबब कर पाया इसके लिए मैं लाल किताब का और उन सबी अपने गुरु जनों का जिनोंने अपने विद्वान होने की वज़े से उनके अनुभव की वज़े से उन्होंने मुझे गुरु रूप में अपना उनुभव मेरे साथ शेयर किया मुझे उन् जोस्तो हम नए नए टॉपिक पर चर्चा करते रहते हैं, कुछ ना कुछ नया लेकर आते हैं आपके लिए, आप हमारे साथ हमेशा बने रही हैं, आप अपने मेसेजिस के जरीए, अपने इमेल्स के जरीए, फोन के जरीए, आप हमारा होंसला बढ़ाते रहे हैं, आगे भी हमारे इस चैनल को लाइप और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा आगे जल्दी हम नहीं टापिक पर आएंगे जल्दी ही नहीं सिल्सले की चर्चा करेंगे तब तक अपना आशिरवात बनाए रखिए धन्यावार के नमस्कार